सोलन के दारला घाट में चालक जेविसी मसीन से खुदाई कर रहा था कि तबी मशीन पर काल बन कर 100 टन का पत्थर गिर गया पत्थर गिरने से मशीन के परकचे उठ गए और मशीन के मलवे के बीच चालक की जान अटक गई पत्थर उठाने के लिए बड़ी बड़ी मशीन जिला परशाशन ने तुरंत बुलाई लेकिन वो मशीन केबल 90 टन तक का बोज उठा सकती थी फिर क्या था जिला परशाशन ने सूजबूस का परशे देते हुए एंडी आरफ को मुलाया और गैस कटल से मशीन को काटा गया तब जाकर के चालक को बचाया जा सका जिला उपायक तराकेश कवर ने घटना की जानकारी देते हुए पताया कि करीबं 16 घंटे तक चालक मशीन के बीच और पत्थर के नीचे फसा रहा और स्थानी परशाशन वो एंडी आरफ तीम और स्थानी लोगों की मदद से चालक को निकाला गया उन्होंने कहा कि अब चालक बिलकुल ठीक है जिसका अरकी की अस्पतार में उपचार चल रहा है लग स्थे यानोड क से टाईथ safe क 나 करे तक रहा है अगर की असे थीच पूलक काला प् 한 स Forum इस और मैं में तस्री रहां अमें स्थे आपज की बढ़ द korkल रहाँ के छाँ दो हम स्थे शेवाण को अट रह में तो झाल झाल